जय हिंद दोस्तों, कैसे हो आप सभी लोग। आशा करता हूं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों बिहार में भर्ती का सिलसिला स्टार्ट हो गया है। राजस्व विभाग में बहुत ही बम्पर वैकेंसी का नोटिफिकेशन जारी किया गया है दोस्तों, और ऑलरेडी इसका ऑनलाइन आवेदन भी स्टार्ट हो चुका है। देखिए, आमीन कानूनगो बंदोबस्त पदाधिकारी, उसके अलावा क्लर्क के पोस्ट पे वैकेंसी का नोटिफिकेशन जारी किया गया है दोस्तों। छः साल से बच्चे इस पोस्ट का बेसब्री से इंतजार कर रहे थे दोस्तों कि ये वैकेंसी कब आएगी कब आएगी। तो फाइनली दोस्तों इसकी भर्ती जो है वो आ गई है। तो दोस्तों इस वीडियो में हम लोग इस भर्ती के regarding age, salary, selection process सारा बेसिक डिटेल हम आपको देंगे दोस्तों। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए, इससे पहले अगर आप लोग चैनल पर नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा दोस्तों, इसी प्रकार के गवर्नमेंट जॉब के मोर अपडेट के लिए, ठीक है ना। तो दोस्तों आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जैसा कि आप लोग देख रहे हो, बिहार राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग, जिसे हम लोग LRC भी बोलते हैं, इसमें भर्ती का नोटिफिकेशन जारी किया गया है दोस्तों। नंबर ऑफ टोटल पोस्ट की अगर हम लोग बात करेंगे तो दस हजार एक सौ एक पोस्ट पे यह वैकेंसी आई है, ठीक है ना। अलग अलग पोस्ट पे वैकेंसी आई है दोस्तों, उसके अनुसार अलग अलग Qualification और अलग अलग सैलरी भी है। क्या है दोस्तों वो जान लेते हैं हम लोग। नंबर एक की अगर हम लोग बात करेंगे तो आमीन। दोस्तों आमीन का काम क्या होता है, जैसा कि आप लोगों को मालूम है, प्राइवेट या फिर सरकारी जो जमीनें होती हैं दोस्तों उनका नपाई करना जो होता है वो आमीन का काम होता है। तो इसमें नंबर ऑफ टोटल पोस्ट जो है आठ हजार दो सौ चौवालीस, सबसे ज्यादा नंबर ऑफ टोटल पोस्ट जो है इसी में है दोस्तों, ठीक है ना। जिसके लिए वेतन की अगर हम लोग बात करेंगे तो इकतीस हजार आपको मंथली सैलरी दिया जाएगा। अब प्लस चार हजार जो आपका जो दिया जाएगा वो दिया जाएगा मोबाइल, लैपटॉप और कंप्यूटर के यूज करने के लिए, ठीक है ना। वो बारह महीने के लिए रहेगा दोस्तों, यानी कि शुरुआती जो सैलरी आपकी रहेगी वो पैंतीस हज़ार के आसपास रहेगा, ठीक है। उसके बाद अगर एज की हम लोग बात करेंगे दोस्तों तो मिनिमम एज 18 साल और मैक्सिमम एज यहाँ पे आपका सैंतीस साल आपका दिया जाएगा, ठीक है ना। एज में देखिए रिलैक्सेशन भी दिया जाएगा, कितना रिलैक्सेशन दिया जाएगा वो मैं आपको वीडियो में आगे बताऊंगा, ठीक है। बस आप लोग वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। दूसरे पोस्ट की अगर हम लोग बात करेंगे दोस्तों तो लिपिक, यानी कि जिसे हम लोग अंग्रेजी में क्लर्क बोलते हैं दोस्तों, इसमें बच्चे सबसे ज़्यादा ऑनलाइन आवेदन करते हैं, ठीक है ना। इसमें टोटल पोस्ट सात सौ चौवालीस है, जिसके लिए वेतन की अगर हम लोग बात करेंगे तो पच्चीस हज़ार रुपये मंथली सैलरी आपको इसमें दिया जाएगा, ठीक है ना। और इसमें दोस्तों बहुत ज़्यादा Qualification भी नहीं मांगा जा रहा है, ठीक है ना। अभी मैं आपको बताऊंगा क्या Qualification है, क्या Syllabus है, सब कुछ बताऊंगा, ठीक है ना। उसके बाद कानूनगो की अगर मैं बात करूंगा तो नंबर ऑफ टोटल पोस्ट सात सौ अट्ठावन है, जिसके लिए वेतन आपको छत्तीस हज़ार मंथली सैलरी दिया जाएगा और प्लस चार हज़ार जो है आपको मोबाइल, लैपटॉप और इंटरनेट के यूज करने के लिए बारह महीने के लिए दिया जाएगा, ठीक है। मिनिमम एज यहाँ पे अट्ठारह साल और मैक्सिमम एज सैंतीस साल मांगा जा रहा है दोस्तों। उसके बाद दोस्तों सहायक बंदोबस्त पदाधिकारी की हम लोग बात करेंगे तो इसमें नंबर ऑफ टोटल पोस्ट तीन सौ पचपन है, जिसके लिए देखिए इसमें सबसे ज़्यादा सैलरी दिया जाएगा, ठीक है ना। सहायक बंदोबस्त पदाधिकारी की सैलरी जो है सबसे ज़्यादा रहता है दोस्तों, उनसठ हज़ार रुपये प्रति माह सैलरी रहेगी, प्लस चार हज़ार रुपये आपको मोबाइल, कंप्यूटर और लैपटॉप के यूज करने के लिए दिया जाएगा, ठीक है ना। इसमें एज क्राइटेरिया क्या रहेगा तो मिनिमम एज जो है वो आपका इक्कीस साल और मैक्सिमम सैंतीस साल तक रहेगा, ठीक है ना। इसके अंडर में जो कैंडिडेट आते हैं वो फॉर्म को फिल कर सकते हैं दोस्तों। अब अप्लाई इसका कब से होगा तो ऑलरेडी इसका ऑनलाइन आवेदन स्टार्ट हो गया है, ठीक है।
तेरह इसका ऑनलाइन आवेदन स्टार्ट हो गया है दोस्तों, और ये प्रोसेस अभी रिसेंटली में चल रहा है। अगर आप लोगों को नहीं पता है तो आप लोग जा करके ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं दोस्तों। पहले इस वीडियो को आप लोग पूरा देख लीजिएगा कि क्या Qualification मांगा जा रहा है, क्या Qualification होना चाहिए जिससे कि आप लोग फॉर्म को फिल कर सकते हो। जब आप फॉर्म को फिल करने जाएंगे तो आपसे जो है अगर जनरल कैंडिडेट, बीसी, ईबीसी और ईडब्ल्यूएस का जो कैंडिडेट है जो इसके अंतर्गत आते हैं उनसे आठ सौ रुपये लिया जाएगा दोस्तों, ठीक है, फीस का चार्ज। उसके अलावा अगर मान लीजिए फॉर्म में आप कोई मिस्टेक कर देते हो, फॉर्म फिल करने में कुछ गड़बड़ी हो जाती है, तो यहाँ पे करेक्शन यानी कि संशोधन भी आप लोग कर सकते हो। 18 तारीख से लेकर के 20 मई तक के बीच में आप लोग यहाँ पे संशोधन कर सकते हो, ठीक ना। लेकिन कोशिश ये कीजिएगा दोस्तों कि संशोधन का नौबत ही ना आए, ठीक है ना, क्योंकि देखिए संशोधन करेंगे तो उसमें आपका एक्स्ट्रा चार्ज देना पड़ेगा, ठीक है। तो इस वजह से जब आप लोग फॉर्म फिल कीजिएगा तो शुरुआत में ही जाँच लीजिएगा कि आपके द्वारा फिल किया गया फॉर्म यानी कि जो इन्फॉर्मेशन आपने फिल किया है वो सही है कि नहीं, ठीक है ना, तभी जाकर के आप लोग फाइनल सबमिट कीजिएगा। उसके अलावा एज लिमिट की बात करेंगे दोस्तों तो 1 जनवरी 2023 से एज को काउंट किया जाएगा, जिसके तहत मिनिमम एज जो है, देखिए बीसी, ईबीसी और जनरल में ये फीमेल कैंडिडेट का मैं बता रहा हूँ, ठीक है ना, फीमेल में जनरल कैंडिडेट का तीन साल का छूट दिया जाएगा दोस्तों। वहीं पे एससी एसटी कैंडिडेट को पाँच साल का रिलैक्सेशन दिया जाएगा। एज क्राइटेरिया क्या रहेगा मैंने यहाँ पे बता दिया है, मिनिमम एज और मैक्सिमम एज बता दिया है दोस्तों। यदि बीसी, ईबीसी और जनरल फीमेल कैंडिडेट के अंतर्गत जो कैंडिडेट आते हैं उनको तीन साल का Age Relaxation दिया जाएगा, यानी कि सैंतीस से बढ़कर के ये चालीस साल हो जाएगा दोस्तों। और एससी एसटी कैंडिडेट के अंतर्गत अगर जो भी कैंडिडेट आते हैं उनका मैक्सिमम एज बयालीस साल हो जाएगा। तो पर्याप्त मात्रा में यहाँ पे एज दे रखा है दोस्तों, मुझे नहीं लगता कि यहाँ पे एज में किसी भी प्रकार का कोई दिक्कत है, ठीक है ना। आइए अब आगे समझ लेते हैं दोस्तों कि Qualification क्या मांगा जा रहा है। तो दोस्तों देखिए Qualification की अगर हम लोग बात करेंगे तो क्योंकि अलग अलग पोस्ट के लिए अलग अलग Qualification यहाँ पे मांगा जा रहा है दोस्तों, ठीक है ना। क्लर्क की तो दोस्तों इसमें ग्रेजुएशन पास, ठीक है ना, जो ग्रेजुएशन पास छात्र हैं वे अप्लाई कर सकते हैं। जैसे कि आपने बीए किया हो, बीएससी किया हो या फिर बीकॉम किया हो तो आप अप्लाई कर सकते हो दोस्तों। उसके अलावा और इसमें किसी भी प्रकार का कोई जो है अनुभव एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट भी नहीं लगेगा, ठीक है ना। ये मैं क्लर्क पोस्ट के लिए बता रहा हूँ, जिसे हम लोग हिंदी में लिपिक बोलते हैं। इसके अलावा और अगर आप अलग अलग पोस्ट के लिए अप्लाई करते हो तो उसके लिए क्या Qualification रहेगा दोस्तों, वो मैं वीडियो में अभी आपको आगे बताऊंगा। देखिए सबसे पहले हम लोग उससे पहले हम लोग जान लेते हैं कि Syllabus क्या रहेगा दोस्तों। तो कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा, ठीक है ना। तो किसी भी प्रकार की कोई यहाँ पे धांधली नहीं होगी, ठीक है, क्योंकि कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा दोस्तों। सारा प्रोसेस जो रहेगा वो ऑनलाइन रहेगा। पेपर का जो मोड रहेगा वो हिंदी और इंग्लिश दोनों में पूछा जाएगा दोस्तों। जिसमें आप सुटेबल हो उसमें आप लोग एग्जाम दीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है ना। हिंदी अगर आपको सुटेबल लगता हो तो हिंदी में दीजिएगा, और यदि अगर आपको इंग्लिश सुटेबल लगता है तो आप लोग इंग्लिश में भी पेपर दे सकते हो, ठीक है। अब यहाँ पे जान लेते हैं दोस्तों कि Syllabus क्या रहने वाला है, क्योंकि अलग-अलग पोस्ट है दोस्तों तो Syllabus भी आपका अलग-अलग रहेगा, ठीक है ना। तो सबसे पहले हम लोग जान लेते हैं क्लर्क यानी कि लिपिक के पोस्ट के लिए नंबर ऑफ टोटल क्वेश्चन की हम लोग बात करेंगे तो 150 क्वेश्चन रहेगा दोस्तों, 600 मार्क्स का, यानी कि जो एक क्वेश्चन आपका रहेगा वो चार अंक का रहेगा दोस्तों, ठीक है ना। 150 गुणे चार ये 600, यानी कि एक क्वेश्चन जो रहेगा वो आपका चार अंक का रहेगा, जिसके लिए आपका दो घंटे पंद्रह मिनट का समय आपको दिया जाएगा दोस्तों, और निगेटिव मार्किंग आपका वन बाई फोर रहेगा, ठीक है ना। तो देखिए अगर मान लीजिए आप लोग को फिफ्टी फिफ्टी चांस लगेगा जिस भी क्वेश्चन में, तो आप लोग वहां तुक्का मार दीजिएगा, क्योंकि यहाँ पे आप सभी लोग देख रहे हो दोस्तों एक क्वेश्चन चार अंक का है, निगेटिव मार्किंग वन बाई फोर है। इसका मतलब यह है कि अगर आप एक सही क्वेश्चन करते हो तो आपको पूरे चार अंक मिलेंगे, और अगर आप एक गलत कर देते हो दोस्तों तो उसमें पॉइंट टू फाइव नंबर कटेगा, ठीक है ना। यानी कि फिर भी आपको थ्री पॉइंट सेवन फाइव नंबर आपको मिल जाएंगे। तो आप लोग कोशिश ये कीजिएगा कि जहाँ पर फिफ्टी फिफ्टी चांस रहेगा वहाँ पे आप लोग तुक्का लगा सकते हो, ठीक है। किस सब्जेक्ट से कितने क्वेश्चन पूछे जाएंगे ये देख लेते हैं। तो मैथ की अगर बात करेंगे तो 50 क्वेश्चन पूछे जाएंगे, रीजनिंग से भी 50 क्वेश्चन पूछा जाएगा दोस्तों। उसके अलावा जीएस की बात करेंगे तो उससे भी 50 क्वेश्चन पूछे जाएंगे, यानी कि तीनों सब्जेक्ट से आपके पचास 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 क्वेश्चन पूछे जाएंगे। और ये मैं clerk के लिए बता रहा हूँ, ठीक है ना, लिपिक के लिए मैं बता रहा हूँ दोस्तों। बाकी और अलग अलग पोस्ट के लिए आपका जो Syllabus रहेगा वो अलग रहेगा, ठीक है ना। अब हम लोग बात कर लेते हैं आमीन कानूनगो सहायक पदाधिकारी के लिए क्या होने वाला है Syllabus दोस्तों। तो देखिए अगर इन तीनों पोस्ट की अगर मैं बात करूंगा तो 100 क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे, उसके अलावा 400 अंक का रहेगा, यानी कि जो एक क्वेश्चन रहेगा वो चार अंक का रहेगा दोस्तों, जिसके लिए आपको दो घंटे पंद्रह मिनट का समय भी दिया जाएगा। निगेटिव मार्किंग यहाँ पे वन बाई फोर रहेगा, ठीक है ना। तो सेम वही प्रोसेस रहेगा दोस्तों, लेकिन इसमें आपका सब्जेक्ट चेंज हो जाएगा, ठीक है ना। यहाँ पे math reasoning English sorry math reasoning और जीएस से जो है क्वेश्चन पूछे जा रहे थे, लेकिन यहाँ पे क्या रहेगा कि आपसे सिविल इंजीनियर सिविल इंजीनियरिंग से आपसे पचहत्तर क्वेश्चन पूछे जाएंगे, उसके अलावा जीएस से 25 क्वेश्चन पूछे जाएंगे दोस्तों। नंबर ऑफ टोटल क्वेश्चन 100 हो जाएंगे, ठीक है ना दोस्तों। देखिए सबसे पहले मैं आपको ये बता देता हूं कि आमीन कानूनगो और सहायक बंदोबस्त पदाधिकारी के लिए क्या Qualification होगा दोस्तों, उसके लिए आपको चलना होगा मोबाइल के स्क्रीन पे। तो दोस्तों ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन है राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग बिहार सरकार का दोस्तों। इसमें देखिए हम लोग Qualification की अगर हम लोग बात करेंगे, क्योंकि अलग अलग पोस्ट पे ये वैकेंसी आई है तो यहाँ पे अलग अलग Qualification है, ठीक है ना। तो सबसे पहले हम लोग बात कर लेंगे दोस्तों बंदोबस्त पदाधिकारी का, ठीक है ना। यहाँ पे रिक्त पद दिया रखा है कि कितने टोटल पद हैं दोस्तों, अलग अलग कैटेगरी वाइज यहाँ पे आप लोग पोस्ट देख सकते हो, ठीक है। अब बेसिकली हम लोग बात कर लेते हैं कि क्या Qualification यहाँ पे मांगा जा रहा है दोस्तों। तो Qualification की अगर हम लोग बात करेंगे तो ए आई सी टी ई, अब ये क्या होता है, इसका मतलब ये होता है दोस्तों कि अखिल भारतीय तकनीकी शिक्षा परिषद और उसके अलावा एस बी टी ई यानी कि state board of technical education से मान्यता प्राप्त संस्थानों से दोस्तों दो साल का एक्सपी दो साल का सिविल इंजीनियरिंग में स्नातक आपके पास होना चाहिए और दो साल का यहाँ पे सरकारी या फिर गैर सरकारी विभाग में आपका काम का अनुभव होना चाहिए, ठीक ना। तब जा कर के आप लोग इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हो, कहने का मतलब ये है दोस्तों। उसके अलावा अगर अगले पोस्ट की अगर हम लोग बात करेंगे कानून गो का दोस्तों, तो यहाँ पे देखिए कानून गो की अगर हम लोग बात करेंगे तो ए आई सी टी ई से मान्यता प्राप्त तथा संबंधित राज्यों के एस बी टी ई से पंजीकृत संस्था संस्थानों से तीन वर्षीय सिविल इंजीनियरिंग में डिप्लोमा, कहने का मतलब ये है कि तीन साल का यहाँ पे सिविल इंजीनियरिंग में डिप्लोमा आपके पास होना चाहिए और दो साल का काम का एक्सपीरियंस होना चाहिए दोस्तों सरकारी या फिर गैर सरकारी विभाग में, तब जा कर के आप लोग इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर पाओगे कानून गो के लिए, ठीक है ना। तो दोस्तों आप यहाँ पे आप समझ ही सकते हो कि सिविल इंजीनियरिंग में डिप्लोमा जो है वो काफ़ी कम छात्रों के पास होता है दोस्तों, तो इसमें काफ़ी कम ही बच्चे अप्लाई कर पाएंगे। जो ज़्यादातर बच्चे अप्लाई करेंगे वो अप्लाई करेंगे क्लर्क यानी कि लिपिक के पोस्ट के लिए और उसके अलावा आमीन के पोस्ट के लिए दोस्तों, क्योंकि वहाँ पर जो एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट है वो मांगा नहीं जा रहा है, ठीक है ना। इसके अलावा देखिए आमीन की अगर हम लोग बात करेंगे दोस्तों, ये आमीन का यहाँ पे दे रखा है टोटल पर सबसे सबसे ज़्यादा पद जो है इसी में दिया है दोस्तों आठ हज़ार दो सौ चौवालीस, ठीक है। यहाँ पे कैटेगरी वाइज आप लोग सीटें देख सकते हो। बेसिकली जान लेते हैं कि यहाँ पे Qualification क्या मांगा जा रहा है, तो ए आई सी टी ई से मान्यता प्राप्त संबंधित राज्यों से एस बी टी ई से पंजीकृत संस्थानों से तीन साल का सिविल इंजीनियरिंग में डिप्लोमा आपका होना चाहिए दोस्तों, तब जा करके आप लोग आवेदन कर पाओगे, ठीक है ना। यहाँ पे आप सभी लोग देख सकते हो दोस्तों। तो इन तीनों पोस्ट के लिए जो है आपके पास सिविल इंजीनियरिंग का डिप्लोमा रहेगा तभी आप लोग अप्लाई कर पाओगे आमीन, उसके अलावा कानूनगो और सहायक बंदोबस्त पदाधिकारी के लिए। अब एक पोस्ट है दोस्तों जिसका नाम है क्लर्क, यानी कि जिसे हम लोग हिंदी में लिपिक कहते हैं दोस्तों। अगर इसकी हम लोग बात करेंगे तो इसमें नंबर ऑफ Total post सात सौ चौवालीस दिया गया दोस्तों, और इसमें किसी भी प्रकार का कोई एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट नहीं मांगा जा रहा है और ना ही यहाँ पे सिविल इंजीनियरिंग का डिप्लोमा मांगा जा रहा है दोस्तों। इसमें सिंपली आप अगर ग्रेजुएट हो यानी कि स्नातक किए हो, उसमें आप B A, B S C, B com कुछ भी किए हो दोस्तों, तो आप लोग अप्लाई कर सकते हो, ठीक है ना। तो काफ़ी बच्चे जो हैं वो इसी पोस्ट के लिए अप्लाई करेंगे दोस्तों। और इसमें सैलरी की बात करेंगे तो आपको पच्चीस हज़ार रुपये सैलरी दी जाएगी। यहाँ पे कैटेगरी वाइज जो है सीटें दे रखी है दोस्तों, आप लोग देख सकते हो। तो दोस्तों यही सारी सब कुछ जानकारी देना था, ठीक है ना। देखिए Qualification की बात करेंगे क्योंकि तीन पोस्ट हैं जिसमें कि कानून को सहायक पदाधिकारी, इसमें एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट मांगा जा रहा है, तो इसमें काफ़ी कम ही बच्चे अप्लाई करेंगे, ठीक है ना। और बाकी क्लर्क और अमीन पोस्ट के लिए काफ़ी बच्चे अप्लाई करेंगे क्योंकि बेसिकली वो Qualification जो है अधिकतर बच्चों के पास रहेगा। तो जैसा कि दोस्तों आप लोगों ने सारा Qualification देख लिया है, अगर आप कानूनगो और सहायक बंदोबस्त पदाधिकारी के लिए अप्लाई करते हो तो उसमें एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट भी मांगा जा रहा है। दो साल का सरकारी या गैर सरकारी संस्था में अगर आप लोगों ने एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट आपके पास है तब जाकर के आप लोग कानूनगो और सहायक बंदोबस्त पदाधिकारी के लिए अप्लाई कर सकते हो। तो मुझे लगता है दोस्तों कि एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट तो काफ़ी कम बच्चों के पास होगा। तो सबसे ज़्यादा जो पोस्ट में फॉर्म फिल होगा दोस्तों वो है क्लर्क और दूसरे नंबर पर आमीन है दोस्तों। आमीन में क्योंकि यहाँ पे किसी भी प्रकार का कोई एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट नहीं मांगा जा रहा है दोस्तों, ठीक है ना। और बात करेंगे दोस्तों इसके Qualification की, तो देखिए जो कानून गो और सहायक बंदोबस्त पदाधिकारी है, इसमें सिविल इंजीनियरिंग से जो छात्र डिप्लोमा किए हैं वही फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं दोस्तों। तो कब काफ़ी कम बच्चे होंगे ऐसे जिन्होंने कि सिविल इंजीनियरिंग से डिप्लोमा किया हुआ है, ठीक है ना। तो इस वजह से कानून गो और सहायक बंदोबस्त पदाधिकारी में तो काफ़ी कम जो है फॉर्म फिल होंगे, लेकिन क्लर्क में सबसे ज़्यादा फॉर्म फिल होगा दोस्तों। उसके बाद आमीन में जो है सबसे ज़्यादा फॉर्म फिल होगा, ठीक है ना। और आमीन की अगर हम लोग बात करेंगे तो सबसे ज़्यादा नंबर ऑफ पोस्ट जो है आमीन के लिए है भी। दोस्तों यही सारा सब कुछ जानकारी देना था।
वीडियो आपको कैसा लगा? I hope कि वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा हो दोस्तों। यदि वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। चैनल पर अगर आप लोग नए हो दोस्तों तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा इसी प्रकार के गवर्नमेंट जॉब के मोर अपडेट के लिए। इस भर्ती के रिगार्डिंग आपका कोई भी सवाल हो तो कमेंट सेक्शन आपके लिए खुला है, आप पूछ सकते हो दोस्तों। फिर मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।